दोस्तों नमस्ते, मम्मी डैडी को और भगवान को प्रणाम करता हूँ और आज के इस वीडियो की मैं शुरुआत करता हूँ। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि जब हमारा मार्केट सुबह नौ बजे से पहले आ, हमारा मार्केट नौ बजे प्री ओपनिंग सेशन चालू होता है, सवा नौ बजे तक हमारा एक्चुअल ट्रेडिंग सेशन चालू होता है, तो हम लोग नौ बजे से पहले कैसे पता करें कि हमारा इंडियन मार्केट ऊपर खुलने वाला है आज या हमारा मार्केट डाउन रेट पे खुलने वाला है। तो इसका टेक्निक आज के वीडियो में हम लोग दोस्तों डिटेल में सीखने वाले हैं। जो लोग नए हैं, फर्स्ट टाइम हमारे यूट्यूब चैनल पर आ रहे हैं, उनको लिए मैं बताना चाहूँगा दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल का नाम है BHARTI SHARE MARKET HINDI और इस हमारे यूट्यूब चैनल पर डेली बेसिस पे SHEAR MARKET के अलग अलग टॉपिक के ऊपर फ्री ट्रेनिंग रहता है और दोस्तों अलग अलग टॉपिक के ऊपर डेली बेसिस पे हमारा सेमिनार भी होता है। तो सेमिनार देखने के लिए, फ्री ट्रेनिंग के लिए दोस्तों तुरंत हमारा BHARTI SHARE MARKET HINDI इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए और आपके जो भी नज़दीकी घर के फैमिली मेम्बर है तो उनके साथ दोस्तों अपना ये चैनल शेयर कीजिए ताकि वो भी SHEAR MARKET का नॉलेज लेके वो भी SHEAR MARKET में आगे बढ़ सके। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, हमारा इंडियन मार्केट जो है इसके ऊपर फॉरेन के मार्केट का बहुत बड़ा असर होता है। उसमें यूएस मार्केट हुआ, यूरोपियन मार्केट हुआ, एशियन मार्केट हुआ, इन सब का हमारे इंडियन मार्केट के ऊपर बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ता है दोस्तों। तो सबसे पहले हमको क्या पर, देखना पड़ेगा तो डाउ जोन्स हो, हो गया, नैस्डैक हो गया, S G X Nifty, S and P five hundred, ये जो चार मेजर इंडेक्स है दोस्तों वर्ल्ड के, उसमें हमको पहले देखना पड़ेगा कि ये इंडेक्स अगर ऊपर है तो हमारा मार्केट ऊपर खुलने वाला है, अगर ये इंडेक्स बाकी के फॉरेन के इंडेक्स डाउन है तो हमारा मार्केट डाउन खुलने वाला है। अगर फॉर एग्जांपल ये इंडेक्स दो, दो से तीन परसेंट ऊपर होते हैं तो हमारा मार्केट भी उसी रेंज में दो से तीन परसेंट ऊपर खुलने की संभावना है। फॉर एग्जाम्पल एक दो परसेंट ये मार्केट डाउन है तो हमारा इंडियन मार्केट भी एक दो परसेंट डाउन होने की, डाउन खुलने की संभावना सबसे ज़्यादा होती है। लेकिन उस चार में से भी दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट अगर हमने देखा 90 परसेंट से भी ऊपर हमने देखा तो हमारा इंडियन मार्केट S G X Nifty को फॉलो करता है। अभी एस जी एक्स निफ्टी मतलब क्या, तो ये है सिंगापुर निफ्टी। अभी सिंगापुर निफ्टी ये, ये सिंगापुर का इंडेक्स है क्या? नहीं है, ये सिंगापुर स्टॉक एक्सचेंज में ट्रेड होता है। आया समझ में? ये सिंगापुर निफ्टी ये इंडियन निफ्टी का फ्यूचर है जो सिंगापुर स्टॉक एक्सचेंज में ट्रेड होता है, इसलिए उसको एस जी एक्स निफ्टी कहा जाता है। और दोस्तों हमारा इंडियन मार्केट जो है वो सवा नौ से साढ़े तीन बजे तक यानी छः सवा छः घंटे दिन भर खुला रहता है। लेकिन एस जी एक्स निफ्टी है ये दिन में सोलह घंटे चालू रहता है। तो एस जी एक्स निफ्टी अगर हमने देखा तो हमारे इंडियन टाइम की टाइमिंग के हिसाब से ये सुबह साढ़े छः बजे खुलता है, मॉर्निंग में, अर्ली मॉर्निंग में सुबह साढ़े छः बजे खुलता है और शाम को रात को साढ़े ग्यारह बजे बंद होता है। तो सोलह घंटे ये मार्केट चालू होता है। तो सुबह साढ़े छः मतलब क्या, हमारा मार्केट शुरू होने से पहले ढाई पौने तीन घंटा ये मार्केट क्या होता है पहले खुलता है। तो ये जी एक्स निफ्टी हमको कितना चल रहा है हमारे मार्केट चालू होने से पहले ही पता चलता है। तो अगर ये जी एक्स निफ्टी प्लस में है तो हमारा मार्केट 90 परसेंट से ज़्यादा संभावना है कि प्लस में ही खुलेगा। और एसजीएक्स निफ्टी अगर डाउन है तो 90 परसेंट से ज़्यादा संभावना है हमारा मार्केट दोस्तों डाउन रेट पे ही खुलेगा। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट टेक्निक है कि आज हमारा मार्केट ओपन खुलने वाला है या हमारा मार्केट नीचे खुलने वाला है। इसका सबसे बढ़िया जो है तरीका है देखने का वो है एस जी एक्स निफ्टी। और एस जी एक्स निफ्टी पे ही दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, हम लोग व्यू लगाएंगे एस जी एक्स निफ्टी देखकर कि मार्केट ऊपर खुलेगा तो हम लोग कॉल लेंगे, मार्केट नीचे खुलेगा तो हम लोग पुट लेंगे, या हमारे ट्रेडिंग करना है तो जिस हिसाब से आपको स्ट्रैटेजी बनाना है तो उस डायरेक्शन में आपको स्ट्रैटेजी बनाना है। और दोस्तों मार्केट अप ट्रेंड में है या डाउन ट्रेंड में है कैसा पता चलेगा, अगर प्रीवियस क्लोज के, कल के क्लोज से अगर आज का मार्केट, अभी का करंट मार्केट प्राइस जो अगर ऊपर है तो मार्केट अप ट्रेंड में है समझने का। और कल के क्लोज से, प्रीवियस क्लोज से मार्केट का प्राइस, अभी का प्राइस अगर डाउन है तो मार्केट डाउन ट्रेंड में है आज का मार्केट, ऐसा आपको समझ में दोस्तों आना जरूरी है। वैसे ही कुछ और रिलेशन है दोस्तों मार्केट के। क्रूड ऑयल अगर ऊपर होता है तो हमारा इक्विटी मार्केट डाउन होता है, गोल्ड अगर ऊपर होता है तो हमारा मार्केट अपोजिट में चलता है, गोल्ड के इक्विटी मार्केट डाउन होता है। वैसे ही डॉलर इंडेक्स का रिलेशन भी वैसे ही है। डॉलर इंडेक्स अगर पॉजिटिव होता है प्लस में तो हमारा रुपीज क्या होता है, वीक होता है, इसलिए हमारा मार्केट क्या है, डाउन आता है। और डॉलर इंडेक्स अगर डाउन है तो हमारा रुपीज क्या होता है, स्ट्रांग होता है, तो हमारा मार्केट ऊपर जाता है इक्विटी मार्केट। तो ये डॉलर के, गोल्ड के और क्रूड के अपोजिट हमारा इक्विटी मार्केट अपोजिट में होता है और एस जी एक्स निफ्टी के साथ में होता है। एस जी एक्स निफ्टी जितना बढ़ेगा उतना हमारा मार्केट ऊपर खुलेगा और जितना S G X Nifty down होगा उतना हमारा मार्केट नीचे खुलेगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट टेक्निक्स दोस्तों, ऐसे नए नए टेक्निक्स सीखने के लिए तुरंत इस वीडियो को लाइक कीजिए। आपके लिए मैं बहुत अच्छे अच्छे नॉलेज दोस्तों आने वाले वीडियो में लेके आने वाला हूँ। और इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, अगर आपको SHARE MARKET सीखना है खुद के हाथ से trading, investment, professional strategies, setup, और इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों, भारत के हर गांव में, हर तालुका में, हर ज़िले में मैं BHARTI SHARE MARKET की फ्रेंचाइजी, BHARTI SHARE MARKET की ब्रांच ओपन करना चाहता हूँ। मैं मेरे जैसे ट्रेनर्स इंडिया में क्रिएट करने चाहता हूँ दोस्तों। और अभी इंडिया के कौन से सिटी से आप लोग ये वीडियो देख रहे हो, आपका सिटी, आपका स्टेट मुझे कमेंट करके आपको बताना है, ताकि मुझे समझ में आएगा कि भारत में कौन से स्टेट से, कौन से सिटी से कितने प्रमाण में दोस्तों लोग SHARE MARKET में इन्वॉल्व है। और आपको अगर टॉपिक सजेस्ट करना है मेरे लिए कोई कि सर इस टॉपिक के ऊपर नेक्स्ट वीडियो बनाइए, तो मैं आपका टॉपिक भी मुझे आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में दोस्तों बत-, बता सकते हो। आपके पोर्टफोलियो में अभी कौन से शेयर्स आपने लेकर रखे वो भी मुझे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दोस्तों बता सकते हो। जो भी डाउट होगा वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके बता सकते हो। Thank you. जय हिंद, जय भारत।